Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर ट्वेंटी फाइव विज्ञान सब्जेक्ट की है बेटा, सिक्स्थ क्लास के बच्चों के लिए तीस तारीख की है, ठीक है, यानी कि वेडनेसडे की आपकी ये वर्कशीट है हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए, जिसमें हमारा चैप्टर चला हुआ सजीव एवं उनका परिवेश। उसमें आज हम जानेंगे उसी में टॉपिक जो है जीवों की विशेषताएं क्या हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को बेटा, और अगर आपको मेरा समझाया पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। तो देखो बेटा, क्या भोजन सभी की आवश्यकता है? तो बेटा ये देखो, आप भोजन खाते हो, किस लिए खाते हो, या आप भोजन बिना रह सकते हो? तो यही आपसे पूछा है कि आप भोजन जो है वो सभी की आवश्यकता होती है। तो सजीवों को उनके अंदर वाले अन्य अंदर होने वाले अन्य जैव परिक्रमों के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। हम भी बेटा भोजन खाते हैं तो किस लिए खाते हैं? ताकि हमें क्या मिल सके, ऊर्जा मिल सके, ठीक है। तो ऊर्जा को ग्रहण करने के लिए हम क्या करते हैं, भोजन खाते हैं, ठीक है, जिसके मतलब पाचन के बाद हमें क्या मिलती है, ऊर्जा मिलती है। तो जिसके लिए भोजन क्या है, ज़रूरी है। ऊर्जा प्राप्त करने के लिए इसका मतलब क्या हो गया, भोजन ज़रूरी है। भोजन वृद्धि में सहायता करता है। इसी प्रकार भोदे पौधे भी वृद्धि के लिए अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के द्वारा करते हैं। तो पौधों को में भी वृद्धि होती है और इसके लिए उन्हें भोजन चाहिए, वो भोजन वो किससे प्राप्त करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा भोजन को तैयार करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको भोजन दिखाया गया है बेटा, घास फूस भी भोजन होती है और इस तरीके से जो मनुष्य खाते हैं ये भी क्या है, एक भोजन है, ठीक है। उसके बाद बेटा सभी सजीवों में यहाँ पर है, सभी सजीवों में क्या श्वसन होता है? तो श्वसन सभी सजीवों में को जिंदा रहने के लिए आवश्यक है, ठीक है। अब इससे पहले बेटा हम यहाँ पर ये अभ्यास करते हैं, आपको ये अभ्यास दिया है, नीचे दिए गए जीव भोजन में क्या खाते हैं ये हमें बताना है। तो ये क्या है, बिल्ली है, ये चींटी है और ये क्या है, हिरन है, ठीक है। तो देखो बिल्ली क्या खाती है बेटा, तो बिल्ली खाती है चूहे, ठीक है, ठीक है, और दूध भी पीती है बेटा ये, ठीक है, रोटी भी खा लेती है। तो चूहे लिख दिया मैंने, आप चाहो तो और भी नाम लिख देना, ठीक है। चींटी क्या खाती है, छोटे छोटे खाद्य कण खाती है, ठीक है। उसके बाद बेटा जो हिरन होता है वो क्या खाता है, वो घास फूस खाता है, पत्तियां खाता है पेड़ों की, तो घास लिख दिया मैंने, ठीक है, घास व पत्तियां।
ओके, अब बेटा यहाँ पर हमें नेक्स्ट क्या पूछा गया है कि क्या सजीवों में वृद्धि होती है? तो सभी सजीवों में दिन प्रतिदिन वृद्धि होती है, हम सब जानते हैं सभी सजीवों में क्या होता है, दिन प्रतिदिन वृद्धि होती है। और वृद्धि के रूप में सजीवों के आकार में क्या आता है, बदलाव। तो आप देखते होंगे पहले कोई छोटा सा बच्चा होता है, वो धीरे धीरे बड़ा होता है, दो साल का तीन साल का, धीरे धीरे ग्रोथ करता रहता है, तो वो क्या हो रहा है, उसका आकार में परिवर्तन हो रहा है। ठीक है, जैसे यहाँ पर आपको एक पौधे में दिखाया गया है, ये पहले बीज था, ये इससे ये बना, इसकी जड़ निकलने लगी और ऊपर से ये तना सा निकलने लगा। ठीक है, ये और फैलती गई, ये खुलता चला गया। इस तरीके से जड़ों का और इसका क्या नाम है, पौधे का निर्माण होता गया और इसके आकार में परिवर्तन होता गया। ठीक है, अब यहाँ पर क्या बोला है बेटा, प्रश्न पूछा है कि किन्हीं पांच चीज़ों के नाम लिखे जिनमें वृद्धि नहीं होती। तो बेटा देखो किसमें वृद्धि नहीं होती होगी, निर्जीव वस्तुओं में, जैसे कि आप लिख सकते हो अलमारी, ठीक है, उसमें वृद्धि नहीं होती। उसके बाद मेज, मेज में वृद्धि नहीं होती। और क्या लिख सकते हो बेटा आप, किस चीज़ में, आपके पास जो भी हो, आपका बैग है उसकी वृद्धि नहीं होती। उसके अलावा ऐसी और भी निर्जीव वस्तुएं जिनकी वृद्धि नहीं होती होती। ठीक है, कुर्सी हो गई, ठीक है, दीवार हो गई, ये ऐसी चीज़ें हैं बेटा जिनकी वृद्धि नहीं होती है। पौधे ऐसी चीज़ें जिनकी वृद्धि होती है। तो ये सारी क्या हो गई, निर्जीव वस्तुएं। पांच लिखे हैं मैंने, आप चाहो तो और भी लिख सकते हो। नेक्स्ट बेटा फिर यहाँ पर आपसे पूछा गया है, अब हम इसको करते हैं कि सभी सजीवों में क्या श्वसन होता है। तो देखो श्वसन सभी सजीवों को जिंदा रहने के लिए आवश्यक है। अगर बेटा हम श्वास नहीं लेंगे तो हम क्या होगी, मृत्यु हो जाएगी। ऐसे ही सभी सजीवों के लिए सांस लेना जरूरी होता है। ग्रहण किए गए भोजन से श्वसन के द्वारा ही हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है। तो जो हमने भोजन ग्रहण किया है, अगर हम श्वास लेंगे तो उस श्वास के द्वारा हमारे भोजन से हमें क्या मिलती है, ऊर्जा मिलती है, उसका विखंडन होने के बाद। कुछ जंतुओं में गैस का आदान प्रदान का तरीका भी अलग-अलग होता है। जैसे कि केंचुआ जो होता है बेटा वो त्वचा द्वारा सांस लेता है। मछली जो होती है वो गिल्स, गिल्स की सहायता से जल में घुली हुई ऑक्सीजन को अवशोषित करती है। और जो मनुष्य होते हैं वो क्या करते हैं, फेफड़ों के द्वारा अपना गैसों का आदान प्रदान करते हैं। इसी प्रकार पौधे भी गैसों का आदान प्रदान मुख्यतः पत्तियों के द्वारा करते हैं। ठीक है, जैसे कि मछलियों में गिल्स के द्वारा हो रहा था, केचुए में त्वचा के द्वारा हो रहा था, ऐसे ही पौधों में पत्तियों के द्वारा क्या होता है, गैसों का आदान प्रदान। पत्तियों में छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जिनसे वायु अंदर आती है। देखो जैसे ये पत्ती है तो इसमें छोटे-छोटे छिद्र होते हैं। इन छोटे-छोटे छिद्रों से क्या होती है, जैसे आपके घर में जाली का दरवाज़ा होता है या जाली का गेट होता है तो मच्छर तो अंदर नहीं आ पाते, लेकिन हवा तो आ जाती है। ऐसे ही इन जालीदार मतलब कि जो ये छिद्र होते हैं इनमें से वायु अंदर आती है और बाहर चली जाती है ऑक्सीजन, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हुए। तो इस तरीके से गैसों का आदान प्रदान पौधों में होता है। अब श्वसन और सांस लेने में क्या अंतर है बेटा? तो देखो, श्वसन और सांस लेने की प्रक्रिया में क्या अंतर है। सांस लेने की प्रक्रिया कोशिकाओं और पर्यावरण के बीच गैसों के सांस लेने और छोड़ने की एक जैविक प्रक्रिया है। तो सांस लेना तो क्या है, हमने सांस लिया, कार्बन मतलब कि ऑक्सीजन को अंदर लिया और सांस छोड़ते वक्त कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ दिया, तो ये तो एक जैविक प्रक्रिया हो गई, ठीक है, जो कि कोशिकाओं के द्वारा होती है और पर्यावरण के बीच में होती है और हमारे शरीर की कोशिकाओं के बीच में। अब जो श्वसन होती है वो श्वसन जो होती है वो एक रासायनिक प्रक्रिया है, जिसमें क्या होता है, जो हमारा भोजन होता है उसका विखंडन होता है, जो मतलब कि रसायन पदार्थ हैं रासायनिक हमारे शरीर में, उनका विखंडन होता है जो कोशिका के भीतर ही होता है। तो सांस लेना तो एक जैविक प्रक्रिया है और श्वसन क्या एक रासायनिक प्रक्रिया है, ये याद रखना इंपॉर्टेंट चीज़ है बेटा। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। प्रश्न क्या है, सांस लेना क्या है, एक जैविक प्रक्रिया है, ठीक है, और जबकि श्वसन क्या है, एक रासायनिक प्रक्रिया है, ठीक है, ये क्या है, एक रासायनिक प्रक्रिया है। ओके, तो ये बेटा आपकी आज की वर्कशीट थी। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आएगा। इसमें आपने क्या-क्या जाना कि सजीव क्या करते हैं, वृद्धि करते हैं, और सभी सजीव जो होते हैं उनमें श्वसन होता है। श्वसन और सांस लेने में क्या अंतर होता है और हमारे लिए भोजन आवश्यक है या जीवों के अंदर भोजन लेना क्यों आवश्यक है, ठीक है। उम्मीद करती हूँ समझ आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना बेटा। इस वीडियो में इतना ही। अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.